Hello guys, my name is Saurabh Sharma and I welcome you all in this beautiful session. अगर आप भी आर्म फोर्सेस के थ्रू अपने देश की सेवा करना चाहते हैं तो आप सभी के लिए असिस्टेंट कमांडेंट की जो Vacancy है, जो कि यूपीएससी के द्वारा कंडक्ट किया जाता है एग्जाम, वो Vacancy आउट हो चुकी है और इस बार एक बहुत अच्छा खासा नंबर देखने को मिला है। 506 वैकेंसीज हम देख सकते हैं असिस्टेंट कमांडेंट की, कमांडेंट की रिलीज हुई है, जिसमें बीएसएफ के अंदर एक सौ छियासी Vacancy, सीआरपीएफ के अंदर 120, सीआईएसएफ के अंदर 100, आईटीबीपी के अंदर 58 और एसएसबी के अंदर 42 वैकेंसीज हैं। एक बहुत बढ़िया नंबर हमें देखने को मिला है। जिन भी स्टूडेंट्स ने ग्रेजुएशन कर रखी है और जो फिजिकल मेजर्स उन्होंने दे रखे हैं, फिजिकल स्टैंडर्ड्स अगर आप मीट अप मीट करते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उनकी डिस्कशन करूंगा मैं, हाइट कितनी चाहिए, वेट कितना होना चाहिए, क्या सब रहता है, पूरी प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं इस शॉर्ट video के अंदर। तो अगर आ, तो ध्यान से देखते रहिए, video के लास्ट तक आप देखते रहिए कि क्या क्या चीज़ें हम इसमें बताने वाले हैं आपको। चलिए गाइस, तो स्टार्ट करते हैं आ, अपना ये सेशन। <clears throat> आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आज से शुरू हो जाएंगे, है ना। पहले ही बता देता हूँ, ग्रेजुएशन वाले छात्रों के लिए Vacancy है। 24 तारीख से आपकी फॉर्म फिलिंग शुरू हो जाएगी और जो लास्ट डेट है वो 14 मई है। 14 मई तक ये फॉर्म आप भर सकते हैं। पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यूपीएससी की वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। यूपीएससी की वेबसाइट पर आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन, जिसको ओटीआर बोला जाता है, वो आपको करना पड़ेगा। पहले अगर आप नए कैंडिडेट हैं, अगर आप पहले से कर चुके हैं तो डायरेक्ट आप फॉर्म फिलिंग की तरफ प्रोसीड कर सकते हैं, अदरवाइज आपको ओटीआर पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और फिर अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए शुरू कर लेते हैं। एलिजिबिलिटी मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में आपने ग्रेजुएशन कर रखी है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, जस्ट ग्रेजुएशन चाहिए। अप्लाई करने के लिए यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना है। ओटीआर करते टाइम आप याद रखना, अगर आप कोई गलती कर देते हैं तो एक ही बार आप उसमें चेंज कर सकते हैं, तो ध्यान से भरिएगा। वो आप 21 मई को कर सकते हैं, जो आप चेंजेस करना चाहते हैं, मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, ठीक है। चौदह तारीख लास्ट डेट है, चौदह मई तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर कोई आप गलती कर देते हैं फॉर्म फिलिंग में तो पंद्रह से लेके इक्कीस के बीच में आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, विड्रॉल अलाउड नहीं होता है एप्लीकेशन का। हम एक एक पॉइंट को बता देते हैं। लास्ट डेट में ऑलरेडी बता चुका हूँ, चौदह मई है। आ, आपका जो फोटो है जो आप अपलोड करेंगे, याद रखें जो आप फोटो अपलोड अपलोड करेंगे वो दस दिन से पुराना नहीं होना चाहिए, मतलब लेटेस्ट आपको जो है फोटो अपलोड करना और उसके नीचे आपको क्या लिखना है, डेट भी लिखनी है, ठीक है। चलिए, उसने साफ साफ इंस्ट्रक्शन में कह दिया है। चलिए आगे चलते हैं। पेनल्टी भी है, जो आपका एग्जाम होगा इसमें, इसके अंदर आपका क्या होता है, चलो उसमें हम थोड़ा बाद में आएंगे, फिर हम बताएंगे। ओएमआर का बताया ये तो चलो आप सबको पता है कि ब्लैक पेन से फिल करना है, मोबाइल वगैरह सब अलाउड नहीं है, कुछ भी अलाउड नहीं है, ये सब चीज़ें आपको पता ही होगा, ठीक है ना। चलिए काम की बातों पे आते हैं। ऑनलाइन ही अप्लाई करना है और कोई मूड नहीं है अप्लाई करने का, याद रखें ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना है। मैं ऑलरेडी वैकेंसीज के बारे में बता चुका हूं कि कौन कौन सी वैकेंसीज आई हैं गाइस, ठीक है। उसके अलावा ये सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन है, ये यहाँ यहाँ पर आप एग्जाम देख सकते हैं, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं इस ऑफिशियल वेबसाइट से यूपीएससी के से। चलिए हम काम की बातों पर कर लेते हैं कि सर एग्जाम क्या होता है, क्या क्या आता है, उन चीज़ों पे मैं आप बता देता हूँ। नेशनैलिटी इंडियन होनी चाहिए, ठीक है ना। आ, हाँ एक बात और, एक बड़ा सवाल है कि सर क्या लड़कियां भी अप्लाई कर सकती हैं? Yes, boys and girls both candidates are allowed guys, है ना। एज लिमिट पे चर्चा कर लेते हैं तो 20 साल से लेके 25 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए, ठीक है ना। 20 से 25 साल के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए। और जो क्रूशियल डेट है वो 1 अगस्त 2024 है, मतलब आपको 1 अगस्त 2024 से क्या करना, मेजर करना है, ठीक है ना। 20 अगस्त and must not have attain the age of 25 year on 1 अगस्त 2024, मतलब 1 अगस्त 2024 तक आपको क्या करना है, 25 साल के आप क्या होने चाहिए, मस्ट नॉट हैव अटेंड, 25 साल के नहीं होने चाहिए 1 अगस्त 2024 तक, ठीक है ना। ये ध्यान से पढ़ लीजिएगा। कुल मिला के उसने बता दिया सेकेंड अगस्त 1999 से लेके 1 अगस्त 2004 के बीच में आपकी डीओबी होनी चाहिए, ठीक है ना। चलिए आ, कुछ कैंडिडेट्स के लिए, जैसे अदर बैकवर्ड क्लास के लिए तीन साल का शायद up to a maximum three years in the case of candidate belonging to the, ये आपको क्या दे रखी है, एज रिलैक्सेशन दे रखी है। एससी और एसटी कैंडिडेट्स के लिए पाँच साल की एज रिलैक्सेशन है, ओबीसी वालों के लिए तीन साल की एज रिलैक्सेशन है। चलिए फिर पाँच साल की है for civilian central government servants, ठीक है ना, एक्स सर्विसमैन जो होते हैं। चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं, क्या कुछ चेंजेस आए हैं, ठीक है। आ, अब शायद आपका पेपर मिनिमम एजुकेशन qualification जो है आ, साफ बता रखा है, candidate must hold a bachelor degree, ठीक है ना, must hold a bachelor degree of university, मतलब बैचलर डिग्री होना चाहिए आपका, ठीक है ना, अप्रूव्ड होनी चाहिए वो यूनिवर्सिटी से आपने की है। चलिए फिजिकल स्टैंडर्ड्स पे भी हम चर्चा करेंगे, क्या क्या फिजिकल स्टैंडर्ड चाहिए। फीस मैं आपको बता देता हूँ दो सौ रुपये है। वहीं पे वुमेन जो लेडी गर्ल्स हैं उनको उनको कोई फीस नहीं देनी है गाइस, है ना। यहाँ पे फीस के बारे में बता रहे हैं, अदरवाइज जो फीस है देखो कैंडिडेट्स, इसने female candidate S C S T candidates को कोई फीस नहीं देनी है, बाकी दो सौ रुपये की फीस आपकी लगने वाली है, ठीक है ना, दो सौ रुपीज़, और जो कि ऑनलाइन आप कर सकते हैं। आगे चलते हैं, मॉडिफिकेशन के बारे में बता रखा है मैंने, एक बार पहले ही मैं बता चुका हूँ। अब एग्जाम की बात कर लेते हैं कि एग्जाम में क्या क्या आता है, एग्जाम की चर्चा कर लेते हैं गाइस। एग्जाम में लास्ट डेट पहले बता रखा है चौदह मई है, ठीक है ना। एग्जाम की बात कर लेते हैं कि एग्जाम में क्या क्या आता है। चलिए सर्विस एलोकेशन, ये तो चलो बाद की बातें हैं, पहले हाँ ये आ गया। चलिए अब बात कर लेते हैं exam selection procedure. Selection procedure की बात कर लेते हैं। सबसे पहले होगा आपका एक रिटन एग्जामिनेशन, एक रिटन एग्जामिनेशन होगा जो कि 4 अगस्त 2004 को होने वाला है। 4 अगस्त 2004 को एक रिटन एग्जामिनेशन होगा जिसमें दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन जो होता है वो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, मतलब उसमें आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। चलिए उसमें क्या क्या आता है, जनरल स्टडीज, एसे, और जो पेपर टू होता है, पेपर वन होता है ऑब्जेक्टिव, उसमें आपकी रीजनिंग आती है, साइंस आती है, जीके आती है, वो मैं बताने वाला हूँ, है ना। इसके अंदर आपके 125 क्वेश्चन होते हैं 250 नंबर के, ठीक है ना, नेगेटिव मार्किंग भी होती है। दूसरा जो पेपर है वो एसे टाइप होता है, उसमें आपको सात क्वेश्चन ऐसे दिए जाते हैं, वो आपको लिखने पड़ते हैं। 200 नंबर का होता है, जो ये सेकंड पेपर होता है। चलिए ठीक है, okay, candidate should ensure that in paper two they write the answers only in the medium allowed by the commission. ठीक है ना, उसी मीडियम में लिखना है जिसमें कमीशन आपको अलाउ कर रहा है। चलिए आगे चलते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड्स के लिए तो आगे चेक करेंगे। देखो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में 100 मीटर की रेस आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी, मेल्स को 16 सेकंड में और फीमेल्स को 18 सेकंड में। ये भी देख लीजिए, जरूरी है, ठीक है ना। आ, और 800 मीटर रेस कंप्लीट करनी पड़ेगी 3 मिनट 45 सेकंड में मेल्स को और 4 मिनट 45 सेकंड में फीमेल्स को। लॉन्ग जंप साढ़े तीन मीटर की मेल्स को लगानी है और 3 मीटर की फीमेल को लगानी है, ठीक है। 3 चांस दिए जाएंगे, इनको भी 3 चांस। शॉर्ट पुट की बात करें तो 4.5 मीटर तक फेंकना है, ठीक है। इस चलिए आगे चलते हैं। फीमेल्स को ये अलाउड नहीं है, ठीक है ना। चलिए, on reporting of a female candidate for PST PAT a self declaration indicating about her pregnancy status. हाँ, ये तो प्रेगनेंसी के लिए मना किया हुआ कि वो प्रेग्नेंट नहीं होनी चाहिए। चलिए, इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट के बारे में तो ये मोटा मोटा माटी ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। जो पहला पेपर उसमें जनरल मेंटल एबिलिटी आती है, जनरल साइंस आती है, करंट इवेंट्स आते हैं, आप देख सकते हैं Indian polity and economy, history of India का ये Syllabus आता है, इंडियन एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी, ये सारी चीज़ें आपकी पूछी जाती हैं, ठीक है। ये आप डिटेल में आप देख सकते हैं, ठीक है ना। और आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। मैंने मेन मेन चीज़ आपको बता दी हैं। आ, ये आपके पास असिस्टेंट कमांडेंट बनने का बहुत बढ़िया मौका है और अच्छी Vacancy है। 506 को बहुत अच्छी Vacancy माना जाता है। यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं इस एप्लीकेशन, इस Notification को। आ, आज से ही फॉर्म फिलिंग शुरू हो गई है। 14 मई तक आप अप्लाई कर सकते हैं, 15 से लेकर 21 तक आप मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। अगस्त में आपको पेपर है, अगस्त में आपका क्या है एग्जाम है, जिसमें एक दिन में दो, दो पेपर देने पड़ेंगे आपको सेम डे। पहले आपको एक मल्टीपल चॉइस टाइप मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पर बेस्ड पेपर 1 देना पड़ेगा और जो पेपर 2 है वो आपका रिटर्न जिसमें एसे आपको लिखना पड़ेगा वो आपको देना पड़ेगा। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं Testbook के साथ तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस video के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी होगा। अदरवाइज आप खुद से परचेज करना चाहते हैं तो Testbook के ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएं, सुपर कोचिंग पर चले जाएं। और मैं बताऊं क्या क्या हम देने वाले हैं अपने कोर्स के अंदर। आप क्या करें, Testbook की वेबसाइट पर जाएं, सुपर कोचिंग पर क्लिक करें। जैसे आप सुपर कोचिंग पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लिस्ट आ जाएगी एग्जाम्स की। आप डिफेंस एग्जाम पर क्लिक करें, डिफेंस में जाने के बाद आपको दिख जाएगा UPSC CAPF AC super coaching, UPSC CAPF AC super coaching, इस पर क्लिक कर दें, ठीक है। इसमें हमारे पास आपको देखने को बेस्ट फैकल्टीज के साथ आप तैयारी कर सकते हैं। UPSC CAPF गाइज यहाँ पर आप तैयारी कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ क्या क्या है हमारे पास। आ, आपको UPSC CAPF English paper के लिए नवीन, नवीन अय्यर सर की क्लासेस मिल जाएंगी, साथ ही साथ शरद सर की कंप्लीट, शरद सर और उनकी टीम का कंप्लीट Syllabus आप देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने पेपर 1 को बहुत अच्छे से बहुत डिटेल वे में आपको क्या करवा रखा है, तैयार करवा रखा है। पेपर टू के लिए भी हमारे पास बहुत सारे कोर्स हैं, प्रयास का कोर्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा सबसे ज़रूरी आपका बहुत famous A V K S academy का कोर्स भी आपको मिलने वाला है। ए वी के एस अकेडमी का कोर्स भी मिलेगा, सरस सर और उनकी टीम का भी पेपर वन और पेपर टू दोनों की कोचिंग आपको कराई जाएगी इस कंप्लीट कोर्स के अंदर। ऐसे राइटिंग के भी कोर्सेज हैं, ऐसा नहीं है कि हम आपको केवल पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं, पेपर वन पेपर टू दोनों भी इंक्लूडेड हैं। तो जाइए फटाफट से ज्वाइन करिए CAPF के लिए बैच। अगर आप इस बैच को सस्ता करना चाहते हैं, एक ऑप्शन आएगा अप्लाई कूपन, कूपन यहाँ पर मेरा कूपन कोड सौरव लगा दीजिएगा, S A U R A V, Saurav coupon code लगाइए, S A U R A V. जैसे ही आप सौरव कूपन कोड लगाएंगे तो बैच सस्ता हो गया मात्र सोलह सौ इकहत्तर रुपये। मात्र सोलह सौ इकहत्तर रुपये में आपको सारी चीज़ें हम कवर कराएंगे। यहाँ पर पेपर वन और पेपर टू के लिए आपको तैयार कर देंगे, जो कि अगस्त में होने वाला है। एक बहुत बढ़िया मौका है, जो भी स्टूडेंट्स हैं जो देश की सेवा करना चाहते हैं आ, उनके लिए एक बहुत बढ़िया मौका है। अब जाइए फटाफट से यूपीएससी की वेबसाइट पर, ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहाँ पर चाहते हैं तो आप डिटेल्ड नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर कर रीड आउट भी कर सकते हैं। अगर आपको और भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। Thank you so much guys, video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।